कहते तुम चिंता मत करो, रटन, तुम रटो। पूज्य राधा बाबा भी यही कहते हैं, जब तक हमारा हृदय निर्मल नहीं हो जाता तब तक भजन में मन नहीं लगता। भजन में मन लग जाए ये बहुत कृपा की बात है। 24 घंटे में यदि आपने 10 मिनट राजी कर लिया है भजन करने में, तो आपने बहुत बड़ा युद्ध जीत लिया है। अनंत जन्मों का विषयाकार मन 10 मिनट नाम में लगने लगा है तो आपने बहुत कुछ जीत लिया है। आप चल के तो देखना, उबना नहीं है, हारना नहीं है, निराश नहीं होना। रटन, इसमें क्या जाता है? मन लगे न लगे, पवित्र हो ना पवित्र हो, कुछ कैसे कुभाव हो, कुछ अश्रद्धा हो, कैसे भी हो, इसमें हम तो कोई शर्त नहीं रख रहे। रटन, राधा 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 राधा, क्या जाता है? आप स्नान किए हैं कि नहीं किए हैं, आपका भाव कैसा है, आपके आचरण कैसे हैं, बिल्कुल चिंता मत करो। ये दरबार श्री लाडली जू का ऐसा है कि जहां किसी को प्यार न मिलता हो, किसी की ठौर न हो, सब जिसको तिरस्कार करते हो, अगर वो यहां सर झुका दे तो सबके नमस्कार करने योग्य बन जाता है। ध्यान रखना, हमारी लाडली जू के चरणों का प्रताप ऐसा है कि जिसका सब तिरस्कार करते हो, कोई प्यार ना करता हो, भारी दुख समस्या ही घेरे है, सर झुकाने का मतलब है श्री जी के चरणों को अपना स्वामी मान लेना। लाडली जो मेरी महारानी जो है, बस अब जो हो सो हो, फिर देख लेना। किशोरी जू के गोरे चरणारविंद का आश्रय लेने मात्र से लाल जू की पूरी दृष्टि उस पर होती है, और जिस पर भगवान की कृपा दृष्टि होती है सब बदल जाता है। जा पर नाथ करो तुम दाया, तो ताही सदा शुभ कुशल निरंतर, सुर नर मुनि प्रसन्नता ऊपर, सोई विजयी विनयी गुण सागर, तास सुजस त्रैलोक उजागर। जिस पर लाल जो की दृष्टि हो जाती है वो विजयी हो जाता है, विनय संपन्न, गुण संपन्न, त्रिभुवन में उसका सम्मान होता है, त्रिभुवन में उसका यश होता है। मान लीजिए, विश्वास कीजिए।
रटन श्रीपाद आदेश कर रहे हैं, रटन। ये प्रारंभ में अपने जीवन की बात बता रहे हैं। कुछ पूर्व का होगा ऐसा कि जब विद्यालय से आते, अपना वो बैग टांगते, तो एक उदासी छा जाती है, अपने आप उदासी छीन। मतलब आप आश्चर्य मानेंगे, जैसे किसी का उत्सव हो रहा है, बैंड बज रहा है, ब्याह हो रहा है, हम बैठ के रोते थे। पता नहीं कौन सा संस्कार पूर्व का था, और बस एकांत में होता था, हमारी समस्या का हल होना चाहिए। बच्चे थे, यही हम उस जगत गुरु प्रभु को प्रणाम करते हैं जो अव्यक्त रूप से खींचते हैं। बस समस्या थी, कौन मेरा है, ये पढ़ के क्या होगा, हम अपने हृदय के, आप खूब पढ़िए, हमारे हृदय में होता है, ये पढ़ के क्या करेंगे, कितना भी पढ़े मरना तो है ना, इस समस्या का समाधान क्या है, जिन जिन की तरफ देख रहे सब मरेंगे, कौन है मेरा, आखिरकार कब तक ऐसा चलेगा, कब तक भटकते रहेंगे। तो एक रास्ता निकला, भगवान का आश्रय ले लो, भगवान का आश्रय ले लो। अंदर से आता भगवान। अब वो जानते भी नहीं थे कैसे आश्रय लेना है, कैसे चलना है, बस किस खींचा गया, भागे। अब मन लगना बहुत अलग की बात है, भगवान में मन लगना ये बहुत अलग की बात है। मन नहीं लगता था। गुरुदेव भगवान जिन्होंने हमें हमारी भक्ति का अंकुरण किया, पोषा पाला, वो तुम इस चिंता में मत पड़ो, तुम्हारा मन लगता है कि नहीं लगता है, क्या विचार आते हैं, इसकी चिंता में। तुम्हें जो बताया ना, बस इसको रटो। अब आंतरिक मंत्र जपना होता है, बाहर उच्चारण न हो तो प्रार्थना की कि मंत्र में मन नहीं लगता। हाँ ठीक है, पूरे आश्रम में सोहनी लगाओ और उस समय शयु उपासना, तो शाम्ब सदाशिव शाम्ब सदाशिव शाम्ब सदाशिव ऐसा रटो। बस ये रटन की बात जब गुरुदेव की श्रीमुख से निकली तो उत्साह हुआ कि इसमें मन लगे या न लगे। गुरुदेव कह रहे, बिल्व का वृक्ष था, बेल का, नीचे एकांत शाम्ब सदाशिव शाम्ब सदाशिव शाम्ब सदाशिव, अंदर रटन से वो ये मिला कि मंत्र में मन लगने लगा। घंटों जो गुरुदेव ने मंत्र दिया था उसमें मन टिकने लगा। जब मंत्र में मन लगने लगा फिर अंदर की परमार्थ वृत्ति जागृत हो गई। धीरे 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 अब तो जीवन बन गया वही एकांत सेवन जीवन। पहले रटन जरूरी है, जो एकदम सिद्ध बनना चाहते हैं धोखे में डाल देगा मन। रटन जरूरी है, रटो, जिभ्या से रटो। बाबा कहते हैं जिभ्या को मशीन की तरह चलाओ, राधा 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 राधा। आप देख लीजिए, अच्छा समाज में भीड़, अंदर चल रहा है, कोई जान नहीं पा रहा। मानो ये बात, हमारा खान पान सही नहीं है, हमारी इंद्रियाँ पवित्र नहीं है, गंदी भावनाओं वाली हैं, हमारे आचरण भी गंदे हैं, हमारा सीधा मन भगवदाकार या मंत्राकार नहीं होगा। इसलिए रटन रटन, ये जिह्वा को बहुत हो गया प्रपंच बोलते हुए। इसमें दो कार्य हैं, वाकेंद्री एक कर्मेंद्री है ये, और रसेंद्री ये ज्ञानेंद्री है। यहीं से बर्बादी शुरू होती है। ये मुखिया है मुख, यहीं से हमें बर्बाद करता है। दूसरे की चुगली, निंदा, पाप वार्ता और क्या क्या राज्य कथा, लोक कथा, ग्राम्य कथा, भोग कथा, यही करता रहता है। बस अच्छा अच्छा खाने को मिले, मनमानी बोलने को मिले, रसेंद्री जिसकी ढीली तो सब इंद्रियाँ उसकी बहिर्मुख होंगी। रटन, ये बहुत अमृतमयी बात है, बहुत अमृतमयी बात है। अपने लोगों के लिए तो बहुत सुंदर उपाय है श्रीमद चतुराशी जी। कोई एक पद याद कर लो, एक अक्षर में श्यामा श्याम विराजमान, एक एक अक्षर में श्यामा श्याम का प्रगट साक्षात्कार कराने में सर्व सामर्थ्यशाली है ये श्रीमद चतुराशी जी। श्याम श्यामा प्रगट, प्रगट अक्षर निकट, प्रगट रस स्रवत अति मधुर वाणी। एक पद कोई याद कर लो, कंठस्थ कर लो, उसी को सौ बार गाओ, आप देख लो कोई भी एक पद जो आपको सहज में याद हो जाए। सुन मेरो बचन छबीली राधा, तय पायो रस सिंधु अगाधा, तू वृषभानु गोप की बेटी, मोहन लाल रसिक हस भेटी। जाहि विरंचि उमापति नाये, तापे तय बन फूल बिनाए। जो रस नेति नेति श्रुति भाख्यो, ताको ते अधर सुधा रस चाख्यो। तेरो रूप कहत नहीं आवे, जैसे हित हरिवंश कछुक जस। सौ बार गाओ इसी को, गुनगुनाओ, देखो आप चमत्कार देखो। ये मान लो, हमारी प्रार्थना मान लो, देखो माई सुंदरता की सीमा। नाम बाणी निकट श्याम श्यामा प्रगट, नाम बाणी सुनत श्याम श्यामा सुबस, नाम बाणी जहाँ श्याम श्यामा तहां, चाहे जहाँ हो देश विदेश कहीं भी नाम चल रहा है और वाणी जी चल रही तो प्रिया प्रीतम तुम्हारे साथ चल रहे हैं। विश्वास मानो, ये करते करते एक दिन आपको अनुभव हो जाएगा कि मेरे युगल सरकार मेरे साथ चलते हैं। पहला आदेश है, आह मेरे कौन से पुण्य उदय हो गए कि मुझे वृंदावन आने को मिला। बोले नहीं नहीं, पुण्य नहीं, कारुण्य, करुणा की पुण्य में इतनी कहां दम थी कि ऐसा मिलता। मेरी महारानी लाडली जो ने करुणा कर दी, मुझे धाम का सानिध्य दिया, वास दिया, आश्रय दिया, दर्शन दिया, रज में बैठ के सत्संग सुनने का सौभाग्य दिया। तो आप कह रहे हैं ये सहज में दिव्य लीला स्फुरित कर देगा, धाम है, पर क्या करो, रटन वृंदारण्य अविरत, माने निरंतर, बिना रुके। आप कुछ समय तो लोग कहते हैं हमारे पास समय नहीं, हम सबसे प्रार्थना करते हैं अपने साथ धोखा मत करो।